हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने रख लिया है कुकर और उसमें मैं डाल रही हूँ तीन टमाटर, जिसके मैंने सिरे को काट लिया है और साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज और सात आठ कली लहसुन की और एक इंच के करीब अदरक, जिसको मोटा मोटा काट लिया। एक कप पानी इसमें मैंने ऐड कर दिया। लीड लगा देंगे और इसको दो विसिल हम ज़रूर लगवाएँगे। तो यहाँ पर ले लिया मैंने फ्रेश मटर, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया, कटोरी में पानी में मैंने रख दिया। और ये है एक पैकेट मशरूम और इसको मैंने गुनगुने पानी में रखा हुआ है और थोड़ा सा नमक डाला ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। तो यहाँ पर हम कर लेंगे इसकी कटिंग मशरूम की। तो आज की यही रेसिपी है जो मैंने शुरू में आपको नहीं बताया, लेकिन टाइटल तो आपने पढ़ ही लिया है। तो बना रहे हैं आज मटर मशरूम। तो यहाँ पे मैंने पहले सोचा कि आज बातें बाद में करेंगे, पहले सारा कुछ रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने सारा कुछ रेडी करा तड़के के लिए और इसको मैंने वापस से पीस लिया। दो विसल आ चुके थे, इसको हमने कर लिया ग्राइंड। तो यहाँ पर मैंने डाल रही हूँ, वापस से वो कुकर ले लिया, इसको मैंने वॉश कर लिया था, ऑयल डाला, जीरा डाल दिया इसमें। बिल्कुल सिंपल रेसिपी है और सिंपल तरीके से बनाएँगे और इसमें डाल देंगे हम ये मसाला। ये मैं इस पर स्पून पे डाल के इसलिए कर रही हूँ ताकि छींटे एकदम से ना आए, क्योंकि कुकर गर्म है और पतला है आ, ये सारा तड़का, तो कई बार छींटे आ जाते हैं। तो अगर ऐसे हो तो थोड़ा स्लो करके हम इस तरह से डालेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे सूखे मसाले। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, रेड मिर्ची पाउडर है, और ये गरम मसाला। अच्छे से इसको हम एक बार मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को और इसको हम पकने देंगे। ये देखिए काफ़ी गाढ़ा हो गया, थिक हो चुका है। जैसे ये तला छोड़ देगा इससे हमें पता लग जाएगा कि मसाला हमारा रेडी हो चुका है। ऑलमोस्ट ये देखिए अब भून चुका है और इसका कलर भी चेंज हो गया। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मशरूम और साथ ही डाल देंगे हम इसमें मटर। अच्छे से सब कुछ मिक्स कर लेंगे।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप पानी है ये आ, ये सारा मैंने वो मिक्सी जार में क्योंकि मसाला लगा था तो उसमें पहले डाल लिया ताकि सारा मसाला लगकर आ जाए। तो यहाँ पर ये एक बड़ा कप था उस पानी का, वो मैंने इसमें डाल दिया और लिड लगा देंगे, तीन चार सीटी हम इसको लगवा लेंगे। मैंने तीन चार सीटी लगवा कर इसको खोल लिया और थोड़ा इसमें ग्रेवी पतली थी तो मैंने इसको दो तीन मिनट इसी तरह खुला करके पकाया है, इसकी लिड हटा दी थी। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है सब्ज़ी। अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए, बहुत जल्दी से बन जाती है ये मटर मशरूम की सब्ज़ी। और ये देख सकते हैं कि कितने अच्छे से और कितनी जल्दी से बन करके रेडी हुई है। तो बात कर रहे थे हम कि मशरूम की बहुत सारी रेसिपीज़ हैं। चीज़ सॉरी चिली मशरूम की रेसिपी भी मेरी ऑलरेडी इस चैनल पर अपलोड है। और भी मैं बनाती रहूँगी, बहुत सारे तरीके से मशरूम को बनाया जाता है। तो नेक्स्ट मेरी जो कमिंग वीडियो होंगी मशरूम पे तो मैं अलग अलग वीडियो इसी तरह से डालती रहूँगी। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video. Bye bye.